हाय, तो इस वीडियो में हम अपने data को Tableau में इंपोर्ट करेंगे। सबसे पहले आपको Tableau ओपन करना है। Tableau ओपन करने के बाद आपके सामने स्क्रीन आएगी, लेकिन अगर आपको Tableau ओपन करने पे ऐसी स्क्रीन दिखाई दे तो आपको यहाँ टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे क्लिक करना है। इससे आप data कनेक्शन स्क्रीन पर आ जाएंगे। इस स्क्रीन के लेफ्ट में हमारे पास कनेक्शन पैनल है, जिसका यूज़ हम डिफरेंट टाइप के data सोर्सेज से कनेक्ट होने के लिए करेंगे। स्क्रीन का बीच वाला पार्ट आपको रिसेंटली ओपन्ड वर्कबुक्स दिखाता है। क्योंकि हम Tableau को पहली बार ओपन कर रहे हैं तो यहाँ कोई प्रीसेव्ड वर्कबुक नहीं है। जब हम एक बार वर्कबुक्स को क्रिएट करके सेव कर लेंगे तो आप उन वर्कबुक्स को यहाँ देख सकेंगे। और यहाँ पर राइट में हमारे पास ये डिस्कवर पैनल है। इससे हमें Tableau के बारे में और सीखने को मिल सकता है। यहाँ पर रिसोर्सेज और ट्रेनिंग्स हैं जो कि Tableau ने बनाई हैं। तो अभी हम इस कनेक्शन पैनल को देखते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि कई तरह के data सोर्सेज से कनेक्ट करने के लिए हमारे पास यहाँ कई सारे ऑप्शंस हैं। पहला है Tableau server. फिर अगर हमारे पास कोई स्टैटिक फाइल है जैसे कि एक्सेल फाइल या कोई टेक्स्ट फाइल, तो हम उनको भी कनेक्ट कर सकते हैं। और फिर यहाँ पर ऑप्शन है कनेक्ट टू सर्वर। ये कुछ कॉमनली यूज्ड सर्वर्स हैं, लेकिन अगर आप यहाँ मोर बटन पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि Tableau ऑलमोस्ट सारे पॉपुलर सर्वर्स से कनेक्ट कर सकता है। अब जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि इस ट्रेनिंग में हम तीन CSV files use करेंगे, तो वो फाइल्स टेक्स्ट फाइल्स ऑप्शन के अंडर आती हैं। लेकिन आपको दिखाने के लिए कि आप SQL server से या क्लाउड बेस्ड सर्वर्स जैसे हडूप, इनसे आप कैसे कनेक्ट हो सकते हैं, इसके लिए मैंने अलग से वीडियोस रिकॉर्ड करी हैं जो कि अपेंडिक्स सेक्शन में होंगी, ताकि आपको ट्रेनिंग में कोई इंटरप्शन ना हो। तो अभी यहाँ पर टेक्स्ट फाइल्स पर क्लिक करते हैं और ये हमारी तीन टेक्स्ट फाइल्स आ गई हैं। अभी हम सेल्स फाइल सेल्स फाइल को सिलेक्ट करेंगे और ओपन पर क्लिक करेंगे। चलिए अब इस विंडो के सारे एलिमेंट्स को देखते हैं। पहला सेक्शन है कनेक्शंस। तो हम यहाँ पर सेल्स टेक्स्ट फाइल से कनेक्टेड हैं। ये data कनेक्शन है। यहाँ हम सिंगल टेक्स्ट फाइल से कनेक्टेड हैं। हम यहाँ SQL server पर डेटाबेस से भी कनेक्ट कर सकते थे और हम यहाँ क्लाउड बेस्ड सर्वर से भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये बस Tableau और उस data सोर्स का कनेक्शन है। इस कनेक्शन फाइल में Tableau ने ये देख लिया कि उस फोल्डर में बस ये sales.csv file नहीं थी, उसमें बाकी फाइल्स भी हैं। तो मानो अगर हम CSV file की जगह तो मानो अगर हमने CSV file की जगह किसी एक्सेल फाइल से कनेक्ट किया होता, तो ऐसे में उस एक्सेल फाइल की सारी डिफरेंट शीट्स का data यहाँ शो होता। और अगर आप किसी डेटाबेस से कनेक्ट होते तो उस डेटाबेस के सारे टेबल्स यहाँ शो होते। अब क्योंकि हमने sales.csv file select करी थी तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ गई है। मैं इसे एक बार रिमूव कर देता हूँ। अब इन तीन टेबल्स में अगर हमारे पास एक्सेल शीट होती तो यहाँ पर हमारे पास डिफरेंट शीट्स के नाम होते। तो इन तीनों फाइल्स में से मुझे जो भी फाइल्स चाहिए, मैं उसे ड्रैग करके यहाँ इस कैनवास में ड्रॉप कर दूँगा। I hope आप समझ गए होंगे। हमारा फर्स्ट स्टेप है एक डेटा सोर्स से कनेक्ट करना। एक बार आप कनेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद Tableau उस डेटा सोर्स के सारे डेटा टेबल्स को आइडेंटिफाई करता है। आपको उन डेटा टेबल्स की लिस्ट यहाँ दिख जाएगी। आपको जिस भी डेटा टेबल का यूज़ करना हो, आप उसे ड्रैग करके यहाँ पर इस कैनवास में ड्रॉप कर सकते हैं। ये जो बीच में हमारे पास एम्प्टी स्पेस है, इसे कैनवास कहते हैं। एक बार आप यहाँ टेबल ड्रॉप कर देते हैं तो ये कुछ इस तरह का दिखता है। अगर आप इस पर हवर करते हैं तो आपको ये ड्रॉप डाउन बटन दिखेगा और अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको ये डिफरेंट ऑप्शंस दिखेंगे। अगर आप यहाँ ओपन पर क्लिक करते हैं तो आप फिजिकल लेयर में एंटर हो जाएंगे और आप इस टेबल की कुछ इंफॉर्मेशंस देख सकते हैं। मैं इसके बारे में और डिटेल में बाद में बात करूंगा। अगला ऑप्शन है रीनेम। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप इस डेटा टेबल का नाम चेंज कर सकते हैं। हम इसका नाम रख देते हैं सेल्स डेटा। तो ये फाइल का नाम चेंज नहीं करता, इससे बस Tableau में data का नाम चेंज हो जाता है। फिर है हमारे पास रीसेट टेबल नेम, फिर रिमूव। इससे मैंने पहले यहाँ से टेबल रिमूव किया था। एक बार हम टेबल रिमूव कर देते हैं तो फिर हम यहाँ से बाकी टेबल्स ड्रैग करके कैनवास में ड्रॉप कर सकते हैं। फिर है field names are in the first row. तो हमारे data की फर्स्ट रो में हेडर्स हैं जो कि वेरिएबल्स हैं। तो अगर वेरिएबल नेम्स फर्स्ट रो में हैं तो ये टिक्ड होना चाहिए। ये ऑटोमेटिकली टिक्ड है क्योंकि Tableau ने ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई कर लिया था कि फील्ड नेम्स फर्स्ट रो में हैं। इन केस अगर आपके फील्ड नेम फर्स्ट रो में नहीं है तो आपको इसे अनटिक करना है और फिर बाद में कॉलम्स को नाम देना है। फिर है जनरेट फील्ड नेम्स ऑटोमेटिकली। तो अगर आपके पास फील्ड नेम्स नहीं है तो आप उन्हें ऑटोमेटिकली जनरेट कर सकते हैं।
फिर है टेक्स्ट फ़ाइल प्रॉपर्टीज़, फिर है कन्वर्ट टू यूनियन। मैं यूनियन के बारे में आपको एक सेपरेट वीडियो में बताऊंगा। अब हमारे पास अगला सेक्शन है ये स्क्रीन का बॉटम सेक्शन। तो पहले आप यहाँ देख सकते हैं कि इस टेबल में हमारे पास 11 फील्ड्स हैं, मतलब कि 11 वेरिएबल्स और 9994 रोज हैं, मतलब कि 9994 ट्रांजैक्शंस रिकॉर्डेड हैं। और यहाँ पर लिखा है 100 रोज। तो बेसिकली हम data को जानने के लिए 100 रोज ही देख रहे हैं। अगर आप और रोज देखना चाहते हैं तो आप इसको चेंज करके 500 कर सकते हैं और इस बटन पर क्लिक करके आप यहाँ देख सकते हैं कि अब आपके पास 500 रोज हैं। फिर यहाँ पर इस गियर आइकन में हमारे पास कुछ ऑप्शंस हैं। शो एलियासिस, मैं एलियासिस के बारे में आपको बाद में बताऊंगा। फिर है शो हिडन फील्ड्स, फिर है सॉर्ट फील्ड्स। तो ये हमारे वेरिएबल नेम्स हैं और यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप इन्हें कैसे सॉर्ट करना चाहते हैं। तो अभी ये data सोर्स ऑर्डर में सिलेक्टेड है और अगर मैं इसे यहाँ ए टू जी असेंडिंग में सिलेक्ट करूँगा तो ये हमारे सारे कॉलम्स अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में सॉर्ट हो जाएंगे। यहाँ पर लेफ्ट में हम मेटा data देख सकते हैं, मतलब कि कॉलम नेम, उसका टाइप, जिस टेबल से हमारा कॉलम आ रहा है उस टेबल का नाम और ओरिजिनल फाइल में इसका क्या नाम है। हम Tableau में यूज करने के लिए इन कॉलम्स को रीनेम कर सकते हैं, लेकिन अगर फिर आप उस कॉलम का नाम ओरिजिनल फाइल में देखना चाहते हैं तो आप इस कॉलम में देख सकते हैं। और राइट में हमारे पास ओरिजिनल data है, क्योंकि मैंने यहाँ 500 सिलेक्ट कर रखा है तो हमारे पास इस data की 500 रोज हैं। फिर हम यहाँ कॉलम नेम्स देख रहे हैं, यहाँ पर इनके टाइप हैं। अगर आप इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर इस कॉलम से रिलेटेड कुछ ऑप्शंस हैं। आप यहाँ से इस कॉलम को रीनेम कर सकते हैं। ये रीनेम सिर्फ Tableau में यूज होगा, इससे हमारी ओरिजिनल फाइल में कोई चेंज नहीं होगा। तो अगर मैं यहाँ ऑर्डर लाइन का रीनेम करके ट्रांजैक्शन ऑर्डर करता हूँ तो ट्रांजैक्शन ऑर्डर हमें सिर्फ Tableau में शो होगा, ये ओरिजिनल फाइल में चेंज नहीं होगा। नेक्स्ट ऑप्शन है कॉपी वैल्यूज, इससे मैं इस टेबल की वैल्यूज कॉपी कर सकता हूँ। फिर है हाइड, जिससे कि मैं कॉलम को हाइड कर सकता हूँ ताकि data निकालते वक्त मैं सिर्फ यूजफुल कॉलम्स ही लूँ और जो कॉलम्स मेरे काम के नहीं हैं मैं उन्हें हाइड कर दूं। हम कैलकुलेटेड फील्ड्स, ग्रुप्स और बिन्स के बारे में सेपरेट वीडियो में बात करेंगे। डिस्क्राइब पर क्लिक करके इस कॉलम की डिटेल्स शो हो जाएंगी। तो ये कॉलम कंटिन्यूस मेजर है। डायमेंशंस और मेजर्स के बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। फिर है टाइप, रिमोट कॉलम मतलब कि ओरिजिनल फाइल का कॉलम नेम, फिर रिमोट फाइल, डिफॉल्ट एग्रीगेशन और स्टेटस।
इसके अलावा हम इस कॉलम का टाइप भी चेंज कर सकते हैं। तो अभी ये नंबर होल पर सिलेक्टेड है, लेकिन ऑर्डर लाइन एक्चुअल में नंबर नहीं है। तो अगर मैं फ़र्स्ट ऑर्डर लाइन और टेंथ ऑर्डर लाइन को ऐड करता हूँ तो ये कोई सेंस नहीं बनाएगा। तो ये कोई नंबर नहीं है। ये एक स्ट्रिंग है जिस पर हम कोई मैथमेटिकल ऑपरेशन नहीं कर सकते। तो मैं यहाँ स्ट्रिंग सिलेक्ट कर सकता हूँ और आप देखेंगे कि ये ए बी सी में चेंज हो गया है, जो कि ये रिप्रेजेंट करता है कि ये एक स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल है। इसी तरह ये भी स्ट्रिंग है। ये डेट्स है, जो कि इस ऑप्शन से रिप्रेजेंट होता है। तो इस आइकन पर क्लिक करके हम इन सभी data टाइप्स को चेंज कर सकते हैं। तो ये सभी कॉलम रीनेम करना, इसका data टाइप चेंज करना, इन प्रोसेस को टेबल का मेटा data चेंज करना कहते हैं। तो ये टेबल का मेटा data है मतलब कि टाइप और फ़ील्ड नेम। अगर आप इनमें से किसी को चेंज करना चाहते हैं तो आप या तो यहाँ क्लिक करके चेंज कर सकते हैं या यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो इस छोटे टेबल को मेटा data टेबल कहते हैं और इस बड़े टेबल को टेबल ग्रिड कहते हैं। तो जब भी हम Tableau में data इंपोर्ट करते हैं और उसके लिए फ़ाइल भी कनेक्ट करते हैं तो एक बार हम कनेक्शन बना लेते हैं और जब टेबल सिलेक्ट करते हैं तो हमें हमेशा ये श्योर करना चाहिए कि मेटा data करेक्ट हो। मतलब कि कॉलम नेम ऐसा होना चाहिए जिससे कि हम समझ जाएँ कि वो कॉलम क्या data कंटेन करता है और data का टाइप जो कि Tableau ऑटोमेटिकली सिलेक्ट करता है, वो करेक्ट हो। अगर वो इनकरेक्ट होगा तो आपको मैन्युअली करेक्ट करना है और इसको मैन्युअली करेक्ट करना हमने इस वीडियो में सीखा है। लास्ट चीज़ है कि हम कैसा कनेक्शन चाहते हैं, लाइव या एक्सट्रैक्ट। तो अगली वीडियो में हम लाइव और सेपरेट कनेक्शन के बारे में बात करेंगे। अभी हम लास्ट चीज़ इस वर्कबुक को सेव करेंगे। तो हम फ़ाइल पे क्लिक करेंगे और सेव एज पर क्लिक करेंगे। तो मैं इस वर्कबुक को डॉट टी डब्ल्यू बी में सेव करूँगा, जिसका मतलब है Tableau वर्कबुक, और मैं इसका नाम रखूँगा बिजनेस। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक्स.